दोस्ती प्यार और धोखे की आपने कई कहानिया सुनी होंगी लेकिन आपको दोस्ती प्यार और फिर गाउं की प्रधान बनने की कहानी बता रहे हैं यह कहानी है 21 साल की जान की गौण की उसने 4 साल पहले लब मेरच की थी दोस्ती प्यार में बदलने के बाद 4 साल पहले उसने गौरापटेल से लब मेरच की और खर पसाया उस समय उसने जरा भी नहीं सोचा था कि वो कभी गाओं की प्रधान बन पाएगी लेकिन आज सागर जिले के केसली जनपत की ग्राम पंचाय देवरी नाहरमव में सबसे कम उम्र की सरपंच बन गई महिला ने खुद अपनी कहानी बताई है आईए आपको बताते हैं महिला ने बताया कि वो नाहरमव गाउं की रहने वाली है गाउं के ही गरब पटेल से पहले दोस्ती हुई और दोस्ती प्यार में बदल गई तो दोनोंने शादी करने का फैसला कर लिया दोनों के परिवार वाले बीज के लिए राजी हो गए चार साल पहले उन्होंने लब मैरेच की शादी के करीब चार साल बाद पंचाट चुनाव की घोशना हुई महिला ने बताया कि हमारी ग्राम पंचाट को स्टी महिला वर्ग के लिए रक्षित किया गया स्टी महिला सीट होने के बाद गाउं में सरपंच प्रत्यासी की तलास हुई तो सिर्फ मैं ही एक दावेदार निकली मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं कभी गाउं की प्रधान बन पाऊंगी उसने कहा कि सुरुवात में तो डर लगा लेकिन परिवार वालों ने होसला बढ़ाया जिसके बाद गाउं वालों ने भी निर्विरोध सरपंच बनाने का एक मत फैसला कर लिया और इस तरह से महिला को जीले में सबसे कम उम्र की सरपंच बनने का मौका मिल गया आगे उन्होंने कहा कि सरपंच का काम गाउं की हर समस्या का समाधान करना होता है और मैं भी गाओं के हर वेक्ति की समस्या का निराखरण करूंगी गाओं में सुरक्षा के लिहाद से पुलिस चौकी खुलवाने के भी प्रयास करूंगी बिरो रिपोर्ट विराज नियूज निर्मान करवाएंगे हम इतना काम करेंगे कि महिलाओं के लिए कोई भी समस्या नहीं होगी